नमस्कार सभी हिमाचल बासियों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल हिम्गुरू नॉलेज पॉइंट पे दोस्तों आज की वीडियो में हिमाचल प्रदेश की दो बड़ी अपडेट्स लेकर आया हूं तो वीडियो को एन तक देखना आप काफी ज्यादा महत् प्रस्ताब त्यार कर दिया है और दोस्तों इसके लिए जो नोटिफिकेशन और फिशन नोटिफिकेशन वो दो तो दो तीन दिन में आजाएगी इस पर नंतिम फैसला जोगा वह सरकार दोरा ले जाएगा श्यक्श्यप्षाब फिलाल के लिए और मैं आपको बता दूँ क इस प्रस्ताब में क्या कुछ रखा गया दोस्तों अब नीजी स्कूल जो है वो सिर्फ जो ट्यूशन फीज है और अनुल चार्जिस ले सकते हैं पर दोस्तों पहले क्या होता था कि पहले जो सरकार ने प्रस्ताब किया था उसमें सरकार ने कहा था कि नीजी स्कूल के वल ट् बाकि दोस्तों ट्यूशन फीज भी किस तरह सी ली जाएगी कितनी ली जाती हो भी स्कूल पर डिपेंड करता है तो यह कुछ इसमें प्राधान किये गए हैं अभिवाब को एक तरह का जटकाई ही रगए क्योंकि अभिवाब कोंसे पहले ट्यूशन फीज ही लेनी थी बट अ सरकार ने 50 प्रिफ्षत की तरज बर बसे चलाने का था कीौन फीक है कि करने वाली थी कि पचास। दोस्तों क्योंकि सरकार ने कहा कि अगर 50% बसे चलाई जाती हैं तो इससे लोग सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करके नहीं रखेंगे, भीड काफी जादा हो जाएगी बसों में, इसलिए दोस्तों उन्होंने कहा है कि सभी बसे चलाएंगे तो भीड भी काफी कम होगी और इ इस सवारियों से भी जो है खाफी जाद मिल जाएगा और बस बिस और उपडरियों को कोई नुकसा forte कर दिया गया और इस पर भी महबर जल्द ही लग जाएगी, एसा कहना है सरकार दोरा, ठीक है दोस्तों, केबिनेट में इस पर भी फैसला ले ही दिया जाएगा, कि सभी बसे चलाए जाएंगी, और दोस्तों जो इसमें भी सोशल डिस्रेंसींग का पालन ही किया जाएगा, ठीक है, जो सवारियां होंगी, वो पिछले ही दरवाजे से बा अबन्यवाद